नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका deepknowledge में। आजकल हम लोग देख रहे हैं इंटरनेट पे बहुत हल्ला मच रहा है बेचारे विवेक बिंद्रा जी के बारे में। आप लोग ने देखा है वीडियोस? दोनों वीडियोस देखे। संदीप महेश्वरी ने दो वीडियो बनाए हैं और विवेक बिंद्रा ने बेचारे ने एक वीडियो बनाया, नहीं उन्होंने दो वीडियो बनाए हैं। संदीप महेश्वरी ने बनाए हैं ये कहते हुए, पहले वाले में तो नाम नहीं लिया विवेक बिंद्रा का, दूसरे में प्रॉपरली जवाब दिया है। आपने वो देखा जिसमें विवेक बिंद्रा ने उनको जवाब दिया संदीप महेश्वरी को? उनकी एक क्लास चल रही थी लंबी सी, और शुरू के उसके आधे घंटे तक वो अपना बार बार जाने मन जाने मन जाने मन कर करके उसको बोल रहे थे कि क्यों क्यों मेरा नाम लिया, जबकि नाम नहीं लिया था। अगर वो नहीं इसका रिस्पॉन्ड करते, बट ठीक है। उस चीज़ से ना मुझे एक क्वेश्चन उठा था दिमाग में कि ऐसा कैसे होता है कि किसी आदमी को, जैसे हम लोग खुद ही चाहते हैं सक्सेसफुल होना चाहते हैं, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है सक्सेस का। विवेक बिंद्रा जैसे, या हम, हम लोग भी काम कर रहे हैं, इनफैक्ट हमारा चैनल अब इस महीने में छः लाख सब्सक्राइबर क्रॉस कर जाएगा। It's a big thing for us. Vivek Bindra के बीस लाख, बीस मिलियन से ऊपर हैं। तो जो भी सक्सेस आती है ना, वो कैसे आती है और जो ख़राबी होती है, मतलब फेलियर जो होता है वो कैसे होता है, इसका एक बहुत ख़ास इक्वेशन कह लीजिए या कोई इंसाइट कह लीजिए, अगर आपको वो पता है तो आप इस तरह के ख़तरे में नहीं फंसेंगे कभी भी, जिसमें बेचारा विवेक बिंद्रा फंसा है। मुझे याद है आज से करीब चार पाँच साल पहले, मैं शायद तीन चार साल पहले विवेक बिंद्रा के ऑफिस से मैंने उनका ऐप डाउनलोड किया था, तो मुझे कॉल आई थी कि आप उनका कोर्स ज्वाइन करिए। तो मैंने उनके कोर्स के बारे में इनको देखा था, क्या क्या पीडीएफ भेजा था किसी ने, तो उसमें सिंपल माइक्रो वर्ड कैसे बनाते हैं, कैसे आप मार्केटिंग की पिच करते हैं, ऐसी बहुत ही बेसिक चीज़ें थी जो मेरे काम का नहीं था। और मुझे ये भी समझ में आ गया, उसको अगर मैं पढ़ता हूँ, सीखता हूँ, पहले तो मुझे बेसिक आती है, बट अगर मैं सीख भी लेता हूँ तो वो जो कहते हैं ना दस लाख रुपए महीना कमा लोगे, बीस लाख रुपए महीना कमा लोगे, वो मुझे क्लियर था कि कमा नहीं पाएंगे, तो मैंने उसको नहीं ट्राई किया। लेकिन हाँ, मुझे खुद business सीखने का बड़ा मन था, तो मैंने WBX बनाया, जिसमें हम लोग पहले पैसे के बारे में सीखते हैं, स्ट्रैटेजीज़ के बारे में सीखते हैं। अब आजकल हम लोग एक सीरीज़ बना रहे हैं जिसमें कैसे आप दस कम, दस एम्प्लॉयज़ की कंपनी से दस हज़ार तक पहुंचते हैं। इसमें there are eight different transitions. अगर वो नहीं पता है तो जब इनफैक्ट जब मैंने पढ़ा उसको तो मुझे लगा ओ my God, thank God मुझे पता चल गया, because अब हमारे जो टीम है, जो मेरे साथ बच्चे काम करते हैं, वो ऑलमोस्ट पचास के करीब हैं। और उसमें ना कंपनीज़ को डिवाइड करते हैं पांच स्टेजेस में। सबसे पहला स्टेज है फैमिली स्टेज, जिसमें कि मैक्सिमम दस एम्प्लॉयज़ होते हैं। तो उस केस में सारे के सारे एम्प्लॉयज़ या तो एक ही कमरे में होते हैं या एक ही घर में होते हैं, और जो कुछ भी हो रहा है सबको पता चलता रहता है। उससे नेक्स्ट स्टेज आती है ट्राइब स्टेज, जिसमें कि दस से सौ तक एम्प्लॉयज़ होते हैं। तो जो चीज़ें, जो रूल्स ट्राइब स्टेज में अप्लाई करती हैं वो रूल्स फैमिली स्टेज में नहीं अप्लाई करती हैं, एंड वाइस वर्सा। तो अगर आप वही रूल्स फॉलो कर रहे हो तो फिर आप स्केल नहीं कर पाओगे। आप ट्राइब स्टेज से फिर वापस फैमिली में आ जाओगे या तो ट्राइब स्टेज में जा ही नहीं पाओगे। ट्राइब के बाद आती है विलेज स्टेज, जिसमें कि हंड्रेड से थाउजेंड एम्प्लॉयज़ तक होते हैं। तो वैसे ही फिर से रूल बदलते हैं। फिर थाउजेंड से टेन थाउजेंड में सिटी स्टेज है, यानी village village stage, tribe, village और फिर सिटी, फिर नेशन। और सिटी में दस हज़ार तक और नेशन में more than ten thousand. Even ten thousand plus employees पे भी अलग रूल्स हैं। अगर आप वो रूल्स नहीं फॉलो करते तो नोकिया जैसी कंपनी है या कोडैक जैसी कंपनी है, उसमें आप बैंकरप्ट हो जाएंगे, उसके डिफरेंट रूल्स हैं। तो ये जब हमने मैंने पढ़ना शुरू किया, मुझे लगा हाँ यार मुझे ये सीखना था, एक्चुअली मुझे business में ये चीज़ें सीखनी थी। तो खैर, तो मेरा पॉइंट ये है, आज का जो टॉपिक है उसका नाम है overnight tragedies and long term miracles. अभी जैसे आप लोग यहाँ आए हैं, I think साल भर बाद आए, और सिमरन ने जैसे कहा कि सर मैं बहुत बोर हो रही थी घर पे, और बोर होते होते कहीं पर एक एक तरह की नेगेटिविटी आना शुरू हो जाती है मन में। वो आती है because अंदर से या तो करियर में या तो life में प्रोग्रेस नहीं फील होती। आज ही मेरी अपने कज़न से बात हुई, वो जैसे पीएसयू नहीं होता, प्राइवेट सेक्टर यूनिट, एनटीपीसी है, ओएनजीसी है, ऐसी एक पीएसयू में पीएसयू में जॉब करता है, अच्छी गवर्नमेंट जॉब है, सत्तर अस्सी हज़ार एक लाख रुपए पाता है। बट जब मैं उसे उसकी बातें सुन रहा था तो I felt that he is he is feeling the frustration. अभी उसका ट्रांसफ़र बॉम्बे में हुआ है, इसके पहले छत्तीसगढ़ में था, तो बोला था वहाँ पर अच्छा था, अभी लोग परेशान करने के लिए हम लोगों को कभी यहाँ से वहाँ फेंकते हैं, वहाँ से वहाँ फेंकते हैं। तो उसकी बातचीत में जब मैं फ्रस्ट्रेशन सुन रहा था तो मैं उसको ये बोल रहा था कि बेटा जो भी जॉब होती है ना, जॉब में इनहेरेंट फ्रस्ट्रेशन होती है, because आपको टाइम से जाना है, टाइम से आना है, और वो जाना आना आप डिसाइड नहीं करते, कोई और डिसाइड करता है। और जैसे ही आपकी life के बारे में कोई और डिसाइड करता है, you will feel frustrated. तो मैंने अपने लिए एक रूल बनाया था और उस रूल से मेरा फ्रस्ट्रेशन ख़त्म हो गया था। वो रूल ये था कि ऑफिस में जा रहे हो, उसमें आप नौकर हो और वो नौकरी आपको दे रही है पॉकेट मनी, और फिर शाम को आप फ्री हो जाते हो और उस फ्री टाइम में आप अपने मालिक हो। लेकिन अगर आपको सचमुच में मालिक बनना है तो try to create your own something. तो शाम को छः सात बजे के बाद से, जैसे कि आप लोग आते थे, फिर हम लोग वीडियोस बनाते थे, उससे हम लोगों का एक प्रॉपर business बन चुका है, अब स्टैब्लिश्ड business हो चुका है, जिसमें कि अच्छी खासी रेवेन्यू आ रही है। तो मैं इसको बता रहा था ये चीज़। अब मुझे एक चीज़ और क्लियर हुआ ये सब वीडियोस बनाते हुए, कोर्सेज बनाते हुए, कि हमारी जो भूख है नॉलेज की, वो खाने से या इवन एंटरटेनमेंट की भूख से अलग नहीं है।
जैसे भूख लगती है तो खाना खाते हैं, बोर होते हैं तो हम एंटरटेन होते हैं। ऐसे ही हमारी भूख है नॉलेज की भी। अच्छा, वो knowledge is something which should be related to our practical life और समथिंग विच जिसको हम लोग बोलते हैं हमारा नेचर, हमारा पैशन। अभी नॉर्मली लोगों को पता नहीं होता, बट हर किसी का अपना एक पैशन होता है। तो हर रोज़ जैसे आपको खाना खाना है, जैसे आपको कोई फिल्म देखनी है, ऐसे ही आपको कुछ न कुछ सीखने का भी फीलिंग आना चाहिए। वो जॉब पे नहीं हो पाता, वो किसी कंपटीशन की तैयारी में भी नहीं हो पाता। अगर आपको कोई जॉब के लिए पढ़ना हो, मतलब आप जॉब कर रहे हैं और उसके लिए आपको रिसर्च करना है, तो कभी-कभी वो फीलिंग आती है, you feel हाँ मैं किसी ऐसी टीम का हिस्सा हूँ जहाँ पर कुछ नया सीखा। लेकिन वो सबके साथ नहीं होता, वो बहुत खास लोगों के साथ होता है, किसी खास टीम के साथ होता है। बाकी सब बेचारे एज हेल्पर्स, जैसे नहीं ट्रक में एक बेचारा ड्राइवर है और एक खलासी है, तो खलासी को कभी ट्रक चलाने का मौका मिलता ही नहीं है, वो खाली ट्रक साफ करता रहता है, टायर चेंज करता रहता है। ऐसी हालत हम हमें से मोस्ट ऑफ द लोगों की होती है। बट मुझे ये चीज़ समझ में आ गई कि every day you should learn something. अब वो लर्निंग अगर आप स्पिरिचुअल आदमी हैं तो आपकी रोज़मर्रा की life से होती है। Every day small small activities will help you to learn something, और वो स्पिरिचुअल लर्निंग होती है। जैसे नानक थे, कृष्णमूर्ति थे, इस टाइप के लोगों की। और अगर आप नॉर्मल आदमी हैं तो you have to train yourself through books, through people. आप ऐसे लोगों के पास जाइए जिनको लगता है कि they are they are in that learning mind state, एक वैक्यूम स्टेट होता है। तो आज मैं चाहता हूँ इस चीज़ को हम थोड़ा सा समझें कि जो सक्सेस आती है वो इतनी इंट्यूटिव नहीं है, और जो फेलियर आता है वो भी हमको लगता है ओ my God कैसे हो गया। तो इस इंसाइट का नाम है overnight tragedies and long term miracles. ये हम सब के साथ होगा या हम सब के साथ हो सकता है, इसलिए हम लोगों को समझना होगा। Good news comes from compounding which always takes time, but bad news comes from a loss in confidence and a catastrophic error that can occur in a blink of an eye. जो अच्छी खबरें हैं वो सब कंपाउंडिंग से आती हैं, जो कि कंपाउंडिंग में टाइम लगता है, काफ़ी टाइम लगता है। In fact minimum time compounding में लगता है दस साल, और दस साल का टाइम होराइजन हम सोच के नहीं चलते। कोई काम जैसे आप गिटार सीख रहे हैं या आप जॉब कर रही हैं तो आप ये डिसाइड थोड़ी करती हैं कि दस साल मुझे एक ही कंपनी में रहना है। इवन if अगर आप कोई चीज़ आप सीख भी रही हैं तो भी आप अपने आप को ये नहीं बताते कि मैं दस साल तक इसमें रहूँगी। जबकि मैंने बताया अपने आप को, जब हमने पहली बार टेन थाउजेंड आवर रूल पढ़ा था तो टेन थाउजेंड आवर रूल ये कहता है कि आपको किसी चीज़ में अगर दस हज़ार घंटे पूरे करने हैं तो आप मास्टर बन जाएंगे। मैंने अपने आप को बताया था मुझे दस हज़ार घंटे तक पढ़ना है और पढ़ाना है, पढ़ना है, पढ़ाना है, पढ़ना है, पढ़ाना है, पढ़ ये ऑलमोस्ट सात आठ साल पहले की बात है। तो अभी तक मेरे दस हज़ार घंटे पूरे शायद नहीं हुए हैं या तो हो गए होंगे, बट अभी दो तीन साल बचे हैं। तो दस हज़ार घंटे में आपकी कंपाउंडिंग होती है, आपके स्किल्स डेवलप होते हैं, आप मास्टर बनते हैं। लेकिन Bad news comes from loss in confidence और अ कैटास्ट्रॉफिक एरर। और जो बुरी खबरें होती हैं, जैसे कि विवेक बिंद्रा के साथ हुआ है, वो आता है फ्रॉम लॉस ऑफ कॉन्फिडेंस। अब ये लॉस ऑफ कॉन्फिडेंस कैसे हुआ विवेक बिंद्रा का? वो बेचारा, एक वीडियो आया जिसमें कि उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, संदीप माहेश्वरी ने, कुछ बच्चों ने बताया और फिर नीचे कमेंट्स में लोगों ने बोलना शुरू किया कि ये विवेक बिंद्रा के कोर्सेज हैं। वो सब कुछ एज इट इज़ एक हल्की सी न्यूज़ की तरह ख़त्म हो सकती थी, but because he responded so it became, he he lost confidence, he got scared. या तो कभी-कभी कैटास्ट्रॉफिक एरर्स से होता है और वो केवल कुछ ही सेकेंड्स में हो जाता है, एक ही दिन में हो जाता है। ये कॉन्ट्रास्ट अपने को आपको समझना है। सक्सेस आती है दस साल में कम से कम कंपाउंडिंग से, और लॉस आता है बस कुछ ही सेकेंड्स में या कुछ ही दिन में। An important fact that explains a lot of things is that good news takes time, but bad news tends to occur instantly. तो इंपॉर्टेंट सच्चाई ये है कि जो भी अच्छी चीज़ें होती हैं, बड़ी-बड़ी चीज़ें होती हैं, उसको टाइम लगता है, और वहीं पर जो बैड चीज़ें हैं उस वो कुछ ही सेकेंड्स में हो सकती हैं। अभी आप लोग बगल में देख रहे हैं हमारा सेंटर बन गया। It seems like oh my god, sir ने इतना ज़्यादा प्रोग्रेस कर लिया, अब एक साल बाद आप लोग आए, नहीं लगता आपको? इनफैक्ट मैं एक मैम के पास गया था, डॉक्टर पी एल सी के पास, तो जब वो आई यहाँ देखा तो बोलती तुम्हारा तो एम्पायर खड़ा हो गया है, एम्पायर खड़ा हो गया, business एम्पायर। <laughs> लेकिन मैं बताऊँ, ये प्लॉट के लिए मैं गया लखनऊ। पहले तो फ़ोन पर कम से कम दो महीने में सौ कॉल्स किए होंगे, और उसके बाद जब लखनऊ पहुँचा मैंने अपनी बिड डाली, बिड कैंसिल कर दी, फिर दोबारा डाली, कैंसिल कर दी, फिर मैं सोचा अरे छोड़ो शायद मेरी किस्मत में नहीं है, लेकिन ये था बगल वाली प्लॉट है, तो ये चार महीने की कम से कम पच्चीस विजिट टू आवास विकास ऑफिस लखनऊ, और उसमें उसके बाद मिलने के बाद भी यहाँ पर जितने एक भाग भाई साहब हैं, खास पड़ोसी हैं, उनका बिल्कुल मन नहीं था कि ये प्लॉट कोई आदमी खरीदे। ये प्लॉट उनके दिमाग में था कि यहाँ पीपल का पेड़ है और यहाँ मंदिर बनना चाहिए, तो एक एक उनके मन में था। तो it took me almost two years of proper hard work. ऐसे ही अब हम लोग पीछे पड़े हैं, ओयल में हमारे पास एक खेत है, आप आप लोग गए मेरे साथ कभी? उसमें हम लोग जेनोविले प्लान कर रहे हैं, आश्रम बनाएंगे। तो वन एकड़ का मैंने खेत लिया था छः पाँच साल छः साल पहले, ओयल रेलवे स्टेशन के जब सामने। अब वो वन एकड़ है, अब वन एकड़ वन वन पॉइंट फाइव एकड़ और बिक रही है। वो एक साल पहले मैंने उस उस बंदे से बात की थी, उसने रेट वेट सब डिसाइड कर लिया था, फिर बंद कर दिया, मना कर दिया। दो तीन बार पीछे पड़ा तो बोला किसी की ज़मीन है, आप छीन तो सकते नहीं। अब उसने अपना रेट एक लाख रुपए और बढ़ा करके, मतलब पर बीघा एक लाख रुपए और बढ़ा करके फिर से ओपन कर दिया कि सर आपको खरीदना है तो खरीद लीजिए।
तो अब उसके पीछे पड़े हैं। उसमें एक बहुत छोटी सी चीज़ है, मैंने उसको एडवांस दे दिया है, लेकिन अब बहुत छोटी सी चीज़ है जो कि लेखपाल एक पेपर पे लिख करके साइन करेगा। वो उस लेखपाल से मैं मिला पाँच दिन पहले और उसने कहा मैं कल दे देता हूँ, और वो कल एक दो तीन चार, आज चौथा दिन है जो कल कल कर रहा है। और क्यों नहीं कर रहा है? कोई वो ऐसा नहीं कि जानबूझ के कर रहा है, वो बोल रहा है कि अभी 2024 का इलेक्शन है, तो जहाँ कहीं पर भी रैली चलती है गवर्नमेंट की तो हम लोग को वहाँ खड़ा रहना पड़ता है। तो ये चीज़ अपने को जब भी हम कोई एंडेवर स्टार्ट कर रहे हैं, कुछ ही दिन में अगर बोर हो रहे हैं तो अपने आप को बताना पड़ेगा good things take time and bad things just happens instantly. Warren Buffett says it takes twenty years to build a reputation and five minutes to destroy one. Warren Buffett कहते हैं कि 20 साल लगता है किसी का रेपुटेशन बनने में, लेकिन डिस्ट्रॉय होने में कुछ ही सेकंड्स लगते हैं, कुछ ही मिनट लगते हैं। अब example, Dwight Eisenhower ate a hamburger for lunch on September 23, 1955. एक भाई साहब हैं ड्वाइट आइसनहोवर, उन्होंने 23 सितंबर दो हज़ार उन्नीस सौ पचपन में एक हैमबर्गर खाया था लंच में। Later that evening he complained of chest pain and told his wife the onion gave him heartburn. हाँ, यूएस के थर्टी फोर्थ प्रेसिडेंट थे ड्वाइट आइसनहोवर, उन्होंने हैमबर्गर खाया लंच में, फिर अपनी वाइफ को बोला कि मेरे को चेस्ट पेन हो रहा है, एंड जो उसके अंदर जो प्याज है उसकी वजह से उनको एसिडिटी जैसी कुछ हो रही है। Then he began to panic, और उसके बाद बेचारे परेशान हो गए, उनको घबराहट सी होने लगी। The president was having a massive heart attack. Actually president को एक बहुत बड़ा हार्ट अटैक हो रहा था, इसकी वजह से वो आराम से मर सकते थे। अगर वो मर जाते तो वो उन सात लाख लोगों में से होते जो कि हर साल अमेरिका में हार्ट अटैक से मरते हैं। What happened since has an extra has been extraordinary. लेकिन उसके बाद जो हुआ ये बहुत ही बहुत ही स्पेशल है, बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। A few have paid attention. इस चीज़ पे बहुत कम लोगों का ध्यान गया है। नॉर्मली जो लोग मरते हैं चालीस पचास साल की उम्र में, उसको बोलते हैं death rate per capita age. तो ज़्यादातर लोग चालीस से पचास साल की उम्र में हार्ट अटैक से मर जाते थे, लेकिन वो अब बढ़ करके सत्तर हो गया। अभी छः साल पहले मेरे पिताजी को भी ऐसे ही एक हार्ट की प्रॉब्लम हुई थी, हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। डॉक्टर बोलता बोल रहा था कि उनको एंजियोप्लास्टी एंजियोग्राफी करनी पड़ेगी, बट लकीली उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी, वो लेकिन वो मेडिकेशन मेडिकेशन खा रहे हैं and he is seventy two now. तो ये बात थी ऑलमोस्ट पाँच छः साल पहले की, तो और ही इज़ वेरी फाइन। तो ये चीज़ नाइनटीन फिफ्टीज़ के पहले नहीं था, ये सत्तर परसेंट कम हो गया है, seventy percent. So many Americans die of heart disease that is that cutting the fatality rate of seventy percent leads to number of life saved that is that is hard to comprehend. आज हम लोग जिस एज में रह रहे हैं ना, आज हम लोग तुरंत से ईसीजी करा लेते हैं और बहुत सी ऐसी दवाइयाँ आई हैं हार्ट की, तो हम लोग ये हमारी इमेजिनेशन के बियॉन्ड है कि कुछ लोगों ने कई साल तक काम किया है तब जा कर के इतनी जानें बचती हैं हार्ट अटैक से। अगर ऐसा नहीं होता, अगर हार्ट डिजीज़ का रेट कम नहीं होता, मोर्टेलिटीज़ कम नहीं होती, तो आज तक नाइनटीन फिफ्टी से लेकर के आज तक पच्चीस मिलियन लोग मर चुके होते। पच्चीस मिलियन मतलब ढाई करोड़।
Even in a single year improvement is incredible. एक साल का भी जोड़े तो ये बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट है, हाफ अ मिलियन, तकरीबन कितने, पाँच लाख लोग। Americans now die of heart disease each year than if we hadn't made any improvement since 1950s. That is a full football stadium saved every month. और ये कितने होते हैं, फुटबॉल स्टेडियम में जितने लोग खड़े होते हैं उनको बचा लिया जाता है हर month. How is this not a bigger story? तो इतनी जब बड़ी बड़ी और अच्छी चीज़ें हो रही हैं तो ये एक बड़ी सी स्टोरी क्यों नहीं है? इसको हमको न्यूज़ में सुनना चाहिए, अखबार में देखना चाहिए। Why are we not shouting in the streets about the incredible this, how incredible this is, and building statues of cardiologist? तो ऐसा क्यों नहीं हो रहा है कि हम लोग स्ट्रीट में जय हो जय हो नारा क्यों नहीं लगा रहे हैं? और ऐसा क्यों नहीं हो रहा है कि हम लोग कार्डियोलॉजिस्ट्स की स्टैचू बना बना करके, मूर्तियों बना बना के रोड साइड पे डाल क्यों नहीं रहे हैं? तो मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों नहीं हो रहा है। क्योंकि ये जो इम्प्रूवमेंट हुआ है ये बहुत स्लो हुआ है हम में से किसी को भी देख पाने के लिए। हमको दिखता नहीं है ये। जो हर साल लोगों की जान बची है वो मात्र 1.5% एवरी ईयर हुआ है नाइनटीन फिफ्टी फिफ्टी से लेकर के 2014 तक में। अगर आपने अखबार में पढ़ लिया कि भाई इस साल ना 1.5% लोगों को बचाया हमने मरने से, तो आप क्या करेंगे? हाँ ठीक है, और बताओ। We do it all the time. The most important things come from compounding. और ऐसा हम हमेशा करते हैं। ज़्यादातर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो आती हैं कंपाउंडिंग से, but compounding takes a while, so it is easy to ignore. और कंपाउंडिंग को टाइम लगता है और इसलिए हम इसको इग्नोर कर देते हैं। मैं जब लखीमपुर आया तो मेरे पास एक ऐसा कॉन्ट्रास्ट था जो आप लोगों के पास नहीं है। इनफैक्ट आप लोग अभी उस स्टेज में हैं जिस स्टेज में मैं इलाहाबाद में था। मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था इलाहाबाद की सिटी के बारे में। आपकी उम्र में एट्थ नाइन्थ में था। फिर वहाँ से हमारी फैमिली शिफ्ट हो गई बॉम्बे। बॉम्बे में मैं था, हाँ, एट्थ से एट्थ टू एम बी बी एस मैंने बॉम्बे में किया। और वहाँ पर हमारे पास एक फ़्लैट था, वन रूम का फ़्लैट सायन में। उसको बेचा पापा ने नौ लाख का और साढ़े नौ लाख का एक फ़्लैट लिया वडाला में। वो वो वन रूम का था, वडाला का टू रूम का था। इसको तोड़ ताड़ के हमने थ्री रूम कर लिया और उसमें हमारा दस साल भी था। फिर जब थोड़े बड़े हो गए, एम बी बी एस करने लगे, तो पिताजी ने सोचा कि चलो और इन्वेस्टमेंट करते हैं। फिर उन्होंने फ़्लैट लिया बॉम्बे में, दो फ्लैट्स लिए, वो लोन लेकर लिया ऑब्वियसली। तो हम लोगों को लगा बहुत अच्छा है, अब तो हम अमीर हो गए, तीन तीन फ्लैट है हमारे बॉम्बे में। खैर उसके बाद हमारी पूरी फैमिली शिफ्ट हो गई बिकॉज मम्मी की तबीयत ख़राब होने लगी इलाहाबाद में, और पापा मम्मी सब इलाहाबाद आ गए और मैं अलग अलग शहरों में जॉब वॉब करते करते फिर फाइनली मैं लखीमपुर में आया। और मैं जब यहाँ आया तकरीबन तभी पिताजी रिटायर हुए, पापा इलाहाबाद गए और हमने भैया देखा एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रास्ट जो मैंने देखा सेम पिताजी ने देखा। यहाँ पर एक हमारे फ्रेंड थे, अब तो ख़त्म हो गए अंकल, मिस्टर, उनका नाम है मिस्टर ओ पी श्रीवास्तव, यहीं काशी, काशीनगर में उनका मकान है। जितना बड़ा हमारा मकान है इसका टेन टाइम्स है। जितना बड़ा पीएल सिंह का मकान था, आगे गार्डन पीछे garden, ten thousand square feet on the road, उनका भी टेन थाउजेंड स्क्वायर फीट से कम नहीं है। उनसे हमने एक प्लॉट नहीं, चार प्लॉट लिए यहीं देवापुर रोड पे, देवापुर, देवापुर करके गांव है कोई, और उनके पास लखीमपुर में तकरीबन सौ बीघा ज़मीन है। और वो सौ बीघा कैसे लिया है? बीस साल में। वो रजिस्ट्रार थे, ऑफिस में काम करते थे, जो भी किसान विसान कोई आया तो भाई ज़मीन के बारे में पता चलता रहता है। तो जितने पैसे मेरे पिताजी ने बॉम्बे में फ्लैट्स खरीदने में लगाए, उससे कम पैसे में अगर वो तीन पिताजी ने लिए हैं fifty six lakh, fifty six lakh और ये बीस लाख, तो ऑलमोस्ट एक सवा करोड़ का फ्लैट लिया। अंकल ने उतने में या उसके कम में यहाँ पर ज़मीनें खरीदी, और वो ज़मीनें आज हैं सौ करोड़ की, ओपी श्रीवास्तव जी की। और जो हमारे फ्लैट्स हैं वो छब्बीस लाख, छब्बीस लाख और एक था बीस लाख, उनकी कीमत है तकरीबन आज साढ़े तीन करोड़ या चार करोड़। एक करोड़ का चार करोड़, चार गुना बीस साल में, पच्चीस साल में, और एक करोड़ का सौ करोड़, हंड्रेड टाइम्स। ये चीज़ पिताजी भी बोलते हैं, अरे यार अगर इलाहाबाद में रहते और यहीं पर सस्ती ज़मीनें लेते तो सौ करोड़ हो जाता। अच्छा, ये बात मैं क्यों बता रहा हूँ? बिकॉज जो इन्वेस्टमेंट पिताजी कर रहे थे फ्लैट्स खरीदने में, उसमें कोई कॉन्शियस कंपाउंडिंग का कॉन्सेप्ट नहीं था। ये सोच समझ के नहीं कर रहे थे, वो सब लोग खरीद रहे थे तो उन्होंने भी खरीद लिया। लेकिन ओपी श्रीवास्तव जी को ये आइडिया था कि ज़मीनें अगर आप लेते रहो लेते रहो, इनफैक्ट इसको एक ख़ास नाम से पुकारते हैं, इसको बोलते हैं लैंड बैंक। अगर आपके पास लेट्स से पचास लाख या एक करोड़ रुपए हैं तो आपको खोजना चाहिए सबसे सस्ती ज़मीन, महंगी नहीं, रोड साइड की ज़मीन, unless until you have a plan you should not buy. जैसे भी आप इस, इस रोड पे चले जाइए, मेन रोड पे जो लखनऊ जाती रोड, उसके बगल में यहाँ से, से लेकर के ओयल तक कोई भी ज़मीन अगर आप खरीदने की कोशिश करेंगे तो वो पचास लाख से एक करोड़ रुपए पर बीघा है, मतलब बिकाऊ ही नहीं है। और उसके आगे जाएंगे तो एक प्लॉट अभी मैं देखा था, मेन रोड पे नहीं था, सेकेंड या थर्ड प्लॉट था, ऑलमोस्ट पाँच सौ मीटर के अंदर, उसकी कीमत है तकरीबन बीस लाख रुपए बीघा। तो खैर, तो लैंड बैंक में जो भी पैसे वाले लोग हैं वो अपने पैसे को एक तरह से लॉक करके रखते हैं, और उसमें उनको कॉन्शियसली पता है कि इसके साथ हम कंपाउंडिंग यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद उसको सेल करके फिर नए ज़मीन में पैसा डालते हैं, फिर नए ज़मीन में। ये चीज़ जिसको नहीं पता वो कंपाउंडिंग यूज़ नहीं करता। कंपाउंडिंग इतना, इतना सटल और इतना छुपा हुआ फॉर्मूला है कि आपने सोचा लेकिन आपने अपने बच्चों को नहीं समझाया। और समझाने का मतलब ये नहीं कि आपने बता दिया, समझाने का मतलब है कि उसको ट्रेन करो कंपाउंडिंग के लिए। अब आगे पढ़ने से पहले एक और कहानी। मैं और rimpy गए थे बॉम्बे, हम लोग रुके थे, एक कोई लीला होटल था, और वहाँ पर एक बंदा मुझसे मिलने आया, अपना कोई प्रोडक्ट समझाने के लिए आया था। हाँ, उसका कोई ऐप था, हाँ जैसे ज़ीरोधा ऐप है ऐसे ही अपस्टॉक करके कोई एक ऐप है टाटास का, टाटास का ही शायद। तो उसने मुझे मार्केटिंग के लिए बोला था कि सर आपका यूट्यूब चैनल है तो आप हमारे साथ कोलैबोरेट करिए। मैं गया उससे मिला वाला, उसने मुझे एक कहानी बताई, तो वो कहानी मैं आपको शेयर करता हूँ। बोलता है मैं अपस्टॉक में था, इससे पहले पता नहीं आईसीआईसीआई बैंक में था, तो हमको बोला गया कि गुजरात में एक भाई साहब हैं, उनको जा कर के म्यूचुअल फंड या कोई उसको बोलते हैं डिबेंचर, नहीं डिबेंचर नहीं बोलते, बॉन्ड्स, सरकारी बॉन्ड्स आते हैं, तो उनको सरकारी बॉन्ड चाहिए, तो जाओ उनको सेल करके आ जाओ। तो ये भाई साहब गए उनसे मिलने के लिए और उनको बताने लगे कि हमारे पास ये म्यूचुअल फंड है सर, आप बॉन्ड्स के चक्कर में क्यों पड़े हैं, ये ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। तो जब उसने दो चार पाँच मतलब पाँच मिनट तक अपना मार्केटिंग का पिच दे दिया कि ऐसे खरीदिए, ये खरीदिए, फ़ायदा होगा, तो वो आदमी रहा होगा साठ पैंसठ साल का, बहुत प्यार से पूछा, क्योंकि ये कहानी मुझे बता, वो आदमी बता रहा था और पूरे एक्सप्रेशन के साथ बता रहा था। बोलता उन्होंने उनसे कहा कि तुम जानते हो मेरे बारे में? बोलते नहीं सर। बोलते काम करो, तुम अपने बॉस को पूछ के आओ कि मैं कौन हूँ, क्या करता हूँ। बोलते नहीं सर आप बताइए बताइए। बोलते नहीं पहले तुम जाओ पूछ करके आओ। तो बोलते मैं गया और बॉस को बताया, मैंने अपनी पूरी बात बताई कि सर वो बॉन्ड चाहते थे लेकिन मैंने उनको कोशिश किया कि मैं म्यूचुअल फंड भेज दूँ। बोलते पागल है तू, वो आदमी 500 करोड़ वाला आदमी है, उसको पता है क्या कर रहा है, तो उसको जबरदस्ती कुछ और टिका रहा है, जो काम के लिए तो गया वो काम करके आ। <laughs> तो उसकी आँखें खुल गई। फिर उसने बताया सर बताइए कितना कितना खरीदना है, क्या करना है, उसने बता दिया। फिर बोलता है सर हम जाने से पहले ये भी जानना चाहेंगे आप खानदानी अमीर हैं या आपने खुद से किया है, और जो भी आपने सीखा है हमको बताइए। बोलता है मेरे दादाजी ने हम लोगों को शुरू से बताया था कि कुछ भी हो जाए, ये जो बॉन्ड्स हैं गवर्नमेंट के बॉन्ड्स, ये दो जब तक मैं पूरी ज़िंदगी रहूँगा तब तक तुम्हारे पास होना चाहिए, उसके बाद भी तुम लोग खरीदते रहो, इसको छोड़ना मत। तो बोलता है तब से हमारे पास फैमिली में डिबेंचर बॉन्ड्स खरीद खरीद के उसको कंपाउंडिंग कर रहे हैं। तीन जनरेशन से, जैसे एक हलवाई का बेटा हलवाई या एक बिजनेसमैन का बेटा बिजनेसमैन, उसमें लोग बताते नहीं खाली कि करो, वो वो बोल रहा है मरने से पहले उसने कसम खिलवाई थी कि ये बॉन्ड्स अगले जनरेशन में पूरी टाइम रहना चाहिए। तो ये है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। और यही हम मैं बताना चाहता हूँ that it takes time, good news takes time, new technologies take years और decades for people to even notice. नई नई टेक्नोलॉजीज तो बहुत बार सालों या तो दसियों साल लग जाते हैं, लोग देख भी नहीं पाते। Then years और decades come from people to accept and put on use, और उसके बाद दसियों साल लग जाते हैं उन टेक्नोलॉजीज को यूज़ करने में। Show me a new technology that was immediately recognized for its full potential and instantly adopted by the masses. आप कैसा एक टेक्नोलॉजी बताइए जिसको लोगों ने देखा और खट से अडॉप्ट कर लिया, मतलब मासेस ने, कोई नहीं है, इट डजेंट एग्जिस्ट, वो है ही नहीं।
A lot of pessimism is fueled by the fact that it often looks like we haven't innovated in years, but that's usually because it takes years to notice a new innovation. बहुत बार हमको लगता है कि यार सालों से कोई इनोवेशन नहीं हुआ, लेकिन ये इसलिए लगता है बिकॉज हमने देखा नहीं है, इनोवेशन को हम देख नहीं पाते अपनी आंखों से। This is true even in hard science. और ये चीज़ ऐसा नहीं कि खाली, अ, पैसे की दुनिया में या टेक्नोलॉजी की दुनिया में, इवन साइंस में भी। Historian David Wootton says it took 200 years from discovering germ to the medical acceptance that germs cause disease, another 30 years to discover antisepsis, and another 60 years before penicillin was in use. एक हिस्टोरियन है डेविड वुटॉन, वो कहते हैं 200 साल लग गए जर्म्स को डिस्कवर करने में कि जर्म्स बॉडी में बीमारी पैदा करते हैं। उसके बाद 30 साल लगे इस चीज़ को एक्सेप्ट करने में, क्योंकि मेडिकल फ्रेटर्निटी एक्सेप्ट नहीं कर रही थी इसको। उसके बाद एक्सेप्ट होने के बाद उसके एंटीसेप्सिस डेवलप होने में 30 साल लगे और 60 साल लगे पेनिसिलिन को आने में। तो 200-300 साल लगे तकरीबन जर्म थियरी को आज मॉडर्न मेडिसिन को डेवलप होने में। तो 300 साल में तो कितनी जनरेशन्स खत्म होगी, कहाँ से देखेगा कुछ। सेम फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ, और यही सच है इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। जो सचमुच की जीडीपी है वो पिछले 100 साल में 8 गुना बढ़ी है। अमेरिका का जो नाइनटीन ट्वेंटीज़ का जीडीपी था वो आज का तुर्कमेनिस्तान का जो जीडीपी है वही था। हमारी ग्रोथ पिछले 100 सालों में जो हुआ है ना, वो विश्वास नहीं कर सकते आप, अनबिलीवेबल है। लेकिन ये जो ग्रोथ है ये हर साल केवल 3% होता है और इस चीज़ को हम बहुत आसानी से इग्नोर कर देते हैं किसी भी साल में, डेकेड और life टाइम। या तो कोई आदमी बोलेगा पूरी ज़िंदगी में क्या हुआ, आखिर किया क्या हमने। एक अमेरिकन अगर पैदा हुआ आज और 50 साल का हो गया तो उसके देखे देखे डबल हो चुका है जीडीपी। और आम आदमी को जो भी प्रोग्रेस दिखती है वो विजिबल है, वो केवल पिछले कुछ महीनों की होती है, उसके पहले का आदमी भूल जाता है। Same for career, social progress, brands, companies and relationship. और यही चीज़ सच है आपके करियर्स के लिए, आपकी सोशल प्रोग्रेस के लिए, आपके ब्रांड्स के लिए या आपकी कंपनीज या रिलेशनशिप के लिए। Progress always takes time. Progress को हमेशा टाइम लगता है। Often too much time to even notice it happen, बल्कि बहुत ज़्यादा टाइम लगता है हमको दिखने के लिए। But bad news, it is not shy to और सटल। बैड न्यूज़ शर्माती नहीं है, बेशरम है, बल्कि इतना इतना फटाफट आती है, इतना ज़ोर से आती है कि अपनी आंखें आप उसे हटा ही नहीं सकते। पिछले 100 सालों में जो सबसे बड़ी न्यूज़ है वो शायद पर्ल हार्बर है या तो सितंबर 11 है। Both took about half an hour to play out, just to start finish, start to finish. और दोनों ने कितना टाइम लिया? केवल आधे घंटे, शुरू से लेकर अंत तक पूरा ड्रामा आधे घंटे में ख़त्म। It took less than 30 days for most people to go from never having heard of COVID-19 to upending their life. और कोविड नाइन्टीन को शुरू होने से लेकर के सबकी ज़िंदगी बदलने में मात्र 30 दिन लगे थे। It took less than 15 months for Lehman Brothers, a 158-year-old company, to go from all the time high to bankrupt. Lehman Brothers की एक फिल्म है, देखा आपने?
Margin Call, it's one of the most excellent movie. Margin Call में लीमन ब्रदर्स ने अपना शेयर को जिस तरह से डंप किया था अगले दिन मार्केट में, उसके पहले रात को कैसे डिसाइड किया उन्होंने, उसकी फिल्म है वो। तो इस चीज़ को होने में लीमन ब्रदर्स को, जो कि 158 ईयर ओल्ड कंपनी थी, वो ऑल टाइम हाई कंपनी थी, वहाँ से लेकर के बैंकरप्ट होने में मात्र 15 मंथ्स लगे, डेढ़ डेढ़ साल भी नहीं, डेढ़ साल से भी कम लगे। Things that thrived for decades can be ruined in minutes. वो चीज़ें जो सालों साल तक, दसियों साल तक थ्राइव की, उसको ख़त्म होने के लिए मात्र कुछ मिनट लगते हैं। There is no equivalent in other direction. और कोई भी ऐसा गुड न्यूज़ नहीं है जो इतनी जल्दी से आपको दिख जाए। There is a good reason why, और इसके पीछे वजह भी है। Growth always fights against competition that slows its rise. जब भी ग्रोथ होती है तो वो एक कॉम्पिटिशन के अगेंस्ट होती है, आपको लोगों से लड़कर आगे बढ़ना पड़ता है। New ideas fight for attention. दस लोग अपना नया आइडियाज़ लेकर आते हैं वेंचर कैपिटलिस्ट के पास, और दस में से एक ही को पैसा मिलेगा, तो उसमें अटेंशन के लिए आपको फाइट करना पड़ता है। Business models fight incumbent, skyscrapers fight gravity. जो नई नई कंपनीज का business मॉडल है वो पुरानी बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ फाइट करते हैं। जो बड़ी बड़ी स्काई स्क्रेपर्स हैं उनको लड़ना पड़ता है ग्रेविटी के साथ। There is always a head wind. आपको हमेशा जब भी ऊपर जा रहे हैं तो नीचे की तरफ कोई चीज़ खींचती है आपको। But everyone gets out of the way of decline. लेकिन जब कोई बर्बादी हो रही है, कोई रुइन हो रहा है, तो लोग रास्ते से हट जाते हैं, भैया हो लो, होने दो। Some might try to step in and slow the fall, but it doesn't attract masses of outsider who rush in to put, push back in the other direction the way progress does. कुछ लोग कोशिश भी करते हैं कि ठीक है वो बर्बादी ना हो, लेकिन वो बर्बादी इतनी तेज़ी से होती है कि उन लोगों को ही घसीट कर ले आती है। ये, ये जो क्लास है ना, जो आज की क्लास है, उसका, उसका जिस्ट ये है कि हमारे माइंड में हमेशा बैड न्यूज़ घुसी रहती है। अब जैसे आपके पापा को हार्ट अटैक हुआ था, राइट, वो इतना स्ट्रांगली भर जाता है दिमाग में कि हमको लगता है हाय राम, खाली बुरा ही बुरा हुआ हमारे साथ। और जो अच्छी चीज़ें होती हैं फैमिली में, आप दोनों, मतलब मैं देखता हूँ both have turn out super successful students. मतलब सौ बच्चे जब पढ़ते हैं तो उसमें से एक बच्चा सीए निकल जाए और एक बच्चा मतलब बहुत अच्छी जॉब करे, एनालिस्ट की, business एनालिस्ट, ये बहुत कम लोगों के साथ होता है। लेकिन हम इस चीज़ को नहीं याद रख पाते because bad news takes our attention and it holds our attention. इसलिए मैं अपने आप को जानबूझ के ना रोज़ गुड न्यूज़ के साथ, फैक्ट्स के साथ, इनसाइट्स के साथ लगाता हूँ। मैं न्यूज़ पढ़ता ही नहीं हूँ।
और प्लस एक और खासियत है, जब आप किसी को देखेंगे अपने आसपास के लोगों को या ऐसे लोगों को जिनको लगेगा कि यार ये हमारे जैसे ही हैं और वो बहुत आगे बढ़ गए, तो उससे भी एक तरह का फ्रस्ट्रेशन आता है। तो वो फ्रस्ट्रेशन क्या है? It is not about good news और bad news, it is only about bad news कि हमारा कुछ नहीं हुआ। अपने आप को बताना है, बार बार बताना है, दस साल, दस साल, दस साल, रोज़ थोड़ा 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 करना है। तो दस साल में आप ओवरनाइट सक्सेस हो जाते हैं, दस साल में ओवरनाइट सक्सेसफुल होते हैं। और वहीं पर अगर आप परेशान हो गए, डिप्रेशन में चले गए, तो रातों रात आप कुछ ऐसा गलत कर सकते हो जो कि ख़त्म हो जाएगा। सो ये इंसाइट है, overnight tragedies and long term miracles. इस चैप्टर थोड़ा सा बचा है। <laughs> ठीक है।